England versus Pakistan. Pakistan tour of England का तीसरा मुकाबला तीसरा मुकाबला जो कि सोफिया गार्डन में खेला जाएगा, रात को 11 बजे इंडियन टाइम के अकॉर्डिंग और ये तीसरा मुकाबला होगा जो कि खेला जाएगा सोफिया गार्डन में, और ये एक अच्छा मुकाबला होगा। रीज़न ये है कि जॉस बटलर इंजर्ड हो चुके हैं, मोइन अली के हाथ में कैप्टनसी है और साथ में सामने पाकिस्तान चाह, चाहती होगी कि वर्ल्ड कप में जाने से पहले एक अच्छी खासी सीरीज़ जीत के कॉन्फिडेंट के साथ जाए। वो इंग्लैंड चाहती होगी अपने घर में सीरीज़ हार के अपना मनोबल ना घटाए, अपना मनोबल कम ना करे। सो बहुत इंपॉर्टेंट मैच होने वाला है दोनों ही टीमों के लिए और एक अच्छा न्यूट्रल वेन्यू, मैं न्यूट्रल तो नहीं, होम वेन्यू है इंग्लैंड का, वही पाकिस्तान अच्छा खेल रही, अच्छी टीम के साथ गई है और दोनों ही टीम अच्छी नज़र आ रही है। सो एक अच्छा मुकाबला होगा। इस वीडियो से, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं बात कर लूँ कि अभी तक हमने हमारे TELEGRAM CHANNEL से अगर नहीं जुड़े तो आप जुड़ जाइए। स्क्रीन में आपको दिख भी रहा होगा किस टाइप का, किस टाइप का काम चल रहा है, कैसा चल रहा है। स्क्रीन में देख लीजिए कि continuously continuously back to back matches win करवाए गए, back to matches, back to back की मैचेस जितवाए गए हैं। आईपीएल हो या उसके पहले की लीग, उसके बाद सीरीज़ जो हुई है अभी West Indies tour of West Indies का टूर और वेस्ट इंडीज़ का टूर हो साउथ अफ्रीका के साथ या इंग्लैंड पाकिस्तान का जो मैचेस चल रहे हैं उसमें सारे मैचेस बिल्कुल अच्छे एक्यूरेसी के साथ पास करवाए गए और जो भी मैचेस अच्छे होंगे वो आगे भी ऐसे ही पास करवाए जाएंगे। वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बात कर लेते हैं Pitch Report के बारे में। Pitch Report को मैंने चार पॉइंट डाले सिर्फ। There is not much turn, इस पिच में बहुत ज़्यादा टर्न नहीं होने वाले। स्पिनर से, स्पिनर को अपने टीम से स्पिनर्स को थोड़ा सा बाहर रखिए, स्पिनर से थोड़ा सा बचिए। और स्पिनर्स जो इमाद वसीम जैसे जो कि बॉल को टर्न करवाने के पीछे नहीं, जिनके पास वेरिएशन है, जो एंगल बनाते हैं, वैसे बॉलर और स्पिनर्स बहुत कारीगर है। इमाद वसीम उस टाइप के बॉलर है, इमाद वसीम को अपनी टीम में रखना है। साथ में स्विंग जो बॉलिंग करवाते हैं जैसे शाहीन शाह अफरीदी, ऐसे बॉलर से थोड़ा बचने की ज़रूरत है जो बॉल को हिट the deck करते हैं, जो बॉल को पिच पे जो अच्छे डेक बच्चा हिट करते, ऐसे बॉल को रखने की ज़रूरत है। जैसे हारिस रऊफ को आप रख सकते हैं, सामने मार्क वुड खेलते हैं तो मार्क वुड को रख सकते हैं। साथ में जो भी टीम टॉस जीतेगी वो पहले बॉलिंग करना प्रेफर करेगी, क्योंकि ड्यू भी शायद एक फैक्टर हो सकता है, बहुत ज़्यादा बड़ा फैक्टर नहीं है वहाँ पर, क्योंकि इंग्लिश कंडीशन में ड्यू उतना बड़ा फैक्टर नहीं है, बट हाँ क्योंकि बारिश वारिश का सीन है तो हो सकता है कि ड्यू मतलब सेकेंड इनिंग में ज़्यादा प्रेफर करे सेकेंड इनिंग को। और वेन्यू स्टेट्स के बारे में बात करें, टोटल तीस मुकाबले खेले गए <coughs> इस वेन्यू में नहीं ओवरऑल, जिसमें से इंग्लैंड ने बीस जीते और नौ जीते। पाकिस्तान ने जीते तो होम मैचेस में पाकिस्तान इंग्लैंड ने आठ जीते हैं और अवे में चार जीता और न्यूट्रल वेन्यू में भी आठ जीता है, तो इंग्लैंड काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। इस वेन्यू में इंग्लैंड ने नौ खेला है, जिसमें एट्टी एट परसेंट मैचेस मन्ना मतलब कि मैक्सिमम एट मैचेस जीते और पाकिस्तान ने तीन खेले, तीनों नहीं जीते और चौथा भी नहीं जीतने वाले, मुझे ऐसा लग रहा है।
टोटल नौ मैचेस यहाँ पर खेले, तीन मैचेस डिफेंड हुए हैं, बाकी के छः चेस हुए। ये भी एक रीज़न है कि जो भी टीम टॉस जीतेगी उसको वो चेस करना पसंद करेगी। वेन्यू स्टेट्स के बारे में बात करें one forty nine average first inning score है, सेकंड इनिंग वन फोर्टी बहुत ज़्यादा स्कोर बनता नहीं है। तो लो स्कोरिंग मैच में या तो बहुत बढ़िया मैच होने वाला है, ठीक, या तो बहुत वाहियात होगा, क्योंकि चेसिंग ग्राउंड ग्राउंड है और सच में 150, 155, 160 अगर बनता है तो बहुत ही बेकार मैच होगा, वन साइडेड मैच होगा, मैच खत्म हो जाएगा। ऐसे ग्राउंड में 170 एक अच्छा स्कोर माना जाएगा जहाँ पर आप फाइट कर सकते हैं, उससे पहले की कुछ नहीं। पेसर्स को यहाँ पर मिलता है सिक्सटी थ्री परसेंट विकेट और स्पिनर्स को थर्टी सेवन परसेंट विकेट। एक बार फॉर्म के बारे में देख लेते हैं। ओपनिंग पेयर इंग्लैंड का बेस्ट है अभी, मिडल ऑर्डर दोनों टीमों का मोस्टली इक्वल है। बैटिंग में डेप्थ पाकिस्तान के पास ज़्यादा है, पेस बॉलिंग दोनों का इक्वल है। स्पिन बॉलिंग में करेंट फॉर्म इंग्लैंड का है, बट इस मैच में पाकिस्तान के पास स्पिन अटैक ज़्यादा बढ़िया है। प्लेइंग इलेवन देख लेते हैं दोनों टीमों की। इंग्लैंड के पास जॉस बटलर नहीं है, सॉरी जॉस बटलर नहीं है, उसके जगह पे फिलिप साल्ट देखने को मिलेंगे आपको, सॉरी जॉनी बेयरस्टो देखने को मिलेंगे। Philip Salt, Will Jacks, Harry Brook, Jonny Bairstow opening करेंगे तो उनके एक मोइन अली कैप्टनसी करेंगे, Liam Livingstone, Sam Curran, Chris Jordan, Adil Rashid, Jofra Archer, Reece Topley. वही पाकिस्तान की तरफ से मोहम्मद रिजवान, सईम अयूब, बाबर आजम, फ़खर जमान, शादाब खान, आजम खान, इफ्तिखार अहमद, इमाद वसीम, शाहीन शाह अफरीदी, मोहम्मद आमिर और हारिस रऊफ। अब बात कर लेते हैं सबसे पहले आखिरी में कि who will win this match, man कौन मैच कौन जीतेगा, तो उसके लिए आप हमारा TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा और नाम भी सर्च कर सकते हैं हमारा, और साथ में मोबाइल नंबर को नोट कर लीजिएगा। मोबाइल नंबर नोट करके आप हमें मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सअप पे, जिस जिस पर आप नेम और लिमिट लिख के सर्च करेंगे, नेम और लिमिट लिख के सेंड करेंगे तो आपको हमारे paid broadcast jackpot jackpot broadcast में ऐड कर दिया जाएगा, जो कि लाइफ टाइम ब्रॉडकास्ट है, जिसमें आपको match winner, best entry, trading entry और बेस्ट लंबी बताई जाती है। सो, अभी तक के लिए इस वीडियो में इतना था। आगे भी बहुत सारे वीडियोज़ आने वाले हैं टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से रिलेटेड और बहुत सारे वीडियो आने वाले हैं। पूरा सीज़न आप हमारे साथ खेल सकते हैं। एक आध सीज़न में मौका देख के देखिए, हमारे साथ ज्वाइन होकर देखिए, आपको पता चल जाएगा कि असली काम का लेवल क्या होता है, काम कैसा होता है। सो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और आपका पूरा वीडियो देखने के लिए शुक्रिया, आपको कुछ ना कुछ ज़्यादा अच्छा ज्ञान मिला होगा। और साथ में आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और एक अच्छा सा कमेंट कर सकते हैं। आपका एक कमेंट हमारे लिए बहुत अच्छा होता है। सो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।